आपका हमारे चैनल sports world india में हार्दिक स्वागत।
दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप चल रहा है।
भारत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में फाइनल में पहुंच गया है।
आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप फाइनल मैच में भारतीय टीम का सामना चार बार की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया के साथ होगा। कंगारू टीम ने सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका को हराकर फाइनल में जगह बनाई है। अब पहली बार फाइनल में पहुंचने वाली भारतीय टीम को पहली बार खिताब जीतने के लिए कंगारू टीम से सामना करना होगा। इस टूर्नामेंट का फाइनल 8 मार्च को मेलबर्न में भारतीय समय के अनुसार सुबह 6 बजे से खेला जाएगा। भारत ने अब तक एक बार भी यह खिताब नहीं जीता है। अगर ऐसा हो जाता है तो टीम इंडिया एक नया इतिहास रच पाएगी। सेमीफाइनल में भारत का सामना इंग्लैंड की टीम के साथ होना था, लेकिन बारिश के आ जाने की वजह से खेल नहीं हो पाया और लीग मैच में भारत का चूंकि बेहतर प्रदर्शन था, अतः लीग मैच में बेहतर अंक के आधार पर भारतीय टीम को फाइनल में जगह दे दी गई है। ये पहला मौका है जब विश्व कप में भारतीय टीम फाइनल में पहुंची है। महिला विश्व कप टूर्नामेंट में इससे पहले भारतीय टीम तीन बार सेमीफाइनल में जरूर पहुंची थी, लेकिन उसका सफर वहीं पर खत्म हो गया था। भारतीय टीम 2009, 2010 और 2018 में सेमीफाइनल तक पहुंची थी। कंगारू टीम ने सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका को डकवर्थ लुईस के आधार पर पाँच रनों से हराया। महिला विश्व कप के इतिहास में यह टीम छह बार फाइनल में पहुंची है। कंगारू टीम ने चार बार विश्व कप का खिताब जीता था, जबकि एक बार वह रनर अप रही है। ऑस्ट्रेलिया ने वर्ष 2010, 2012, 2014 और 2018 में खिताब अपने नाम किया था, जबकि वर्ष 2016 में वेस्ट इंडीज के हाथों पराजय का सामना करना पड़ा था और उपविजेता रही थी। महिला विश्व कप की शुरुआत साल 2009 में हुई थी और पहली बार इंग्लैंड ने इस खिताब को जीता था।
हम आपको बता देना चाहेंगे कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत और ऑस्ट्रेलिया का तीन बार मुकाबला हुआ है, जिसमें दो बार ऑस्ट्रेलिया विजयी हुआ है और एक बार भारत जीता है। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पहला मैच वेस्ट इंडीज में 2010 में हुआ, जिसे ऑस्ट्रेलिया ने सात विकेट से जीता। दूसरा मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 2012 में हुआ, जो कि श्रीलंका में हुआ और इसे ऑस्ट्रेलिया ने आठ विकेट से जीता था। तीसरा मैच वेस्ट इंडीज में 2018 में हुआ, जिसे भारत ने 48 रन से जीता था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आपका क्या अनुमान है कि कौन सी टीम जीतेगी? आप हमें कमेंट्स करके बताएं।
तो हमें इंतज़ार है 8 मार्च का और आपको भी इंतज़ार होगा 8 मार्च का, जब भारतीय महिला टीम विश्व कप के लिए ऑस्ट्रेलिया से भिड़ेगी। और हम उम्मीद भी करते हैं कि भारतीय खिलाड़ी अपना जोरदार प्रदर्शन करेंगे और भारत को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दिलाने में अपना अभूतपूर्व योगदान देंगे। इसी उम्मीद के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे 8 मार्च को। प्रयास होगा आपको लाइव स्कोर दिखाया जाए, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हम आपसे लगातार जुड़े रहें। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स भी कर दें। हम फिर मिलेंगे आपसे 8 मार्च को। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।